हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ mango ice cream की रेसिपी। गर्मियों का सीज़न है, आम बहुत मीठे मीठे आ रहे हैं। अगर mango ice cream नहीं खाई तो फिर आपने कुछ मिस कर दिया। तो आज हम बनाने वाले बहुत ही कम चीज़ों से ये mango ice cream, जिसे आप बिना मोल्ड के बना सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से और खाने में बहुत ज़्यादा ये टेस्टी लगती है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं, देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा गीता किन्नू रेसिपीज़ में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आई हूँ। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है। इसमें मैं डाल रही हूँ दो कप दूध, एक कप ढाई सौ एम एल के बराबर है तो दो कप हो गया हमारा पाँच सौ एम एल के बराबर, यानी आधा लीटर दूध है ये। सबसे पहले तो मैं इसे बॉयल होने दूँगी। तब तक हम क्या करेंगे, एक कटोरी लेंगे या बाउल लेंगे, उसके अंदर मैं दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ, आप अरारोट भी ले सकते हैं, और दो टेबलस्पून मैं इसमें दूध डाल दूँगी और इसका हमें एक घोल तैयार करना है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए, बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए और इसे हम तैयार करके साइड में रख देंगे। तो यहाँ पे जो दूध है वो उबल चुका है, ये देखिए दूध उबल हो गया है। अब इसके अंदर मैं चीनी ऐड करूँगी। तो चीनी फ़िलहाल मैं हाफ़ कप ले रही हूँ, हाफ़ कप करीब सौ ग्राम के बराबर है, सौ सवा सौ ग्राम आपको चीनी लेनी है। आ, अगर हमें ज़रूरत होगी तो हम बाद में भी ऐड कर सकते हैं। अब ये जो घोल है ये मैं थोड़ा-थोड़ा इसमें ऐड करूँगी और मिक्स करती जाऊँगी। तो ये सारा घोल मैंने ऐड कर दिया और दूध को मैं मिक्स करती जा रही हूँ। दूध को मैंने मीडियम पे रखा है और इसे चलाते हुए पकाएंगे और आप देखेंगे दूध बिल्कुल क्रीमी हो जाएगा, गाढ़ा हो जाएगा। बस गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब यहाँ पे मैंने ये दो बड़े साइज़ के आम लिए हैं। आप बिल्कुल मीठे आम लीजिएगा, जितने मीठे होंगे उतनी जो आपकी ice cream है वो टेस्टी बनेगी। इसका मैं पल्प निकाल लूँगी, गूदा निकाल लूँगी। तो यहाँ पे दो कप के करीब इसका पल्प निकल गया है। ये देखिए इस तरह से हम ये इसका पल्प निकाल लेंगे, गूदा निकाल लेंगे। अब हम अपनी ice cream बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो मिक्सचर हमने तैयार किया था वो देखिए कितना गाढ़ा हो गया है और इसमें कुछ लम्प्स भी बन गए हैं। अब यहाँ पे मैंने एक ब्लेंडिंग जार लिया है जिसके अंदर मैं ये आम का जो गूदा है, पल्प है, ये मैं ऐड कर दूँगी।
साथ ही मैं इसमें एक कप फ्रेश क्रीम ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास क्रीम ना हो तो इसकी जगह आप एक कप मलाई भी ऐड कर सकते हैं। अगर मलाई भी नहीं है तो इसे स्किप कर सकते हैं। इससे जो टेस्ट होता है ice cream का वो बहुत अच्छा आता है। अब जो हमने मिक्सचर तैयार किया था कढ़ाई वाला, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे हमें बिल्कुल बारीक ब्लेंड कर लेना है। ये देखिए कितना बारीक पेस्ट हमारा तैयार हो गया। कुछ इस तरह का हमारा ये ice cream मिक्सचर तैयार हो गया है। तो यहाँ पे ये जो आम है, ये सफ़ेदा आम है, काफ़ी खट्टा था तो मुझे काफ़ी खट्टा लग रहा था, इसलिए मैं इसमें इसमें पिसी हुई चीनी ऐड कर रही हूँ। अगर आपको लगे जो आम है वो खट्टा है और चीनी कम लग रही है तो आप इसमें पिसी हुई चीनी ऐड कर सकते हैं। तो कोशिश करें मीठा आम लेंगे, उतनी टेस्टी आपकी ice cream बनेगी। बाई चांस अगर आम थोड़ा खट्टा है तो आप इसमें पिसी हुई चीनी और मिला सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच चीनी और मिला दी है। अब मैं इसमें येलो फूड कलर मिला रही हूँ क्योंकि इसका जो कलर है वो बिल्कुल भी येलो नहीं आ रहा है, बहुत ही लाइट क्रीम सा कलर है। तो ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो बिना फूड कलर के बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो तीन बूंद येलो फूड कलर डाल दिया है और इससे इसका जो कलर है वो थोड़ा सा येलो हो गया है मार्केट जैसा। अब यहाँ पे मैं इसे इस बॉक्स में जमाने वाली हूँ। कोई भी एयर टाइट डब्बा ले लीजिए, बॉक्स ले लीजिए, इस तरह से बच्चों का लंच बॉक्स भी ले सकते हैं। इसे मैं इस तरह से फिल कर दूँगी। अब मैंने इसे फिल कर दिया है, इसका मैं ढक्कन लगा दूँगी। ध्यान रहे इस तरह से एयर टाइट कंटेनर ही लीजिएगा और इसे दो घंटे के लिए मैं फ्रीज़र में रख दूँगी। दो घंटे बाद इसे हमें फिर से निकालना है। अब अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप इस तरह से ये डिस्पोजेबल ग्लास होते हैं, इनमें भी इस आप अपनी ice cream जमा सकते हैं। तो इस तरह से मैं इसमें भी भर दूँगी और यहाँ पे ये देखिए इस तरह से भरना है। यहाँ पे मेरे तीन गिलास भरे हैं, एक गिलास खाली रह गया था। अब मैं इसे इस तरह से एल्यूमिनियम फॉयल से कवर कर दूँगी। आप चाहे तो किसी भी प्लास्टिक शीट से इसे कवर कर सकते कर सकते हैं। जो दूध की पॉलीथीन आती है उससे भी कवर कर सकते हैं। अब मैं इसमें इस तरह से कट लगा दूँगी ताकि हम इसमें स्टिक लगा पाएँ। इस तरह से ice cream स्टिक लगा देंगे और इसे पूरी रात के लिए हम फ्रीज़र में रख देंगे और सुबह ही निकालेंगे। कम से कम सात आठ घंटे ज़रूर रखिएगा। अब दो घंटे हो चुके हैं, दो घंटे बाद मैं ये बॉक्स निकाल लूँगी और यहाँ पे जो ice cream है वो थोड़ी थोड़ी सेट हो चुकी है, पूरी सेट नहीं हुई है। तो इस तरह से हम ice cream को फिर से निकाल लेंगे क्योंकि हमें इसे फिर से ब्लेंड करना है ताकि जो इसमें आइस क्रिस्टल्स जमे हैं वो दोबारा ना जमे। तो यहाँ पे मैं इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी इस जार में।
तो यहाँ पे देखिए ice cream थोड़ी थोड़ी जम गई थी, पूरी नहीं जमी थी। अब मैंने इसे शिफ्ट कर लिया है। अब मैं इसे फिर से ब्लेंड कर लूँगी ताकि इसमें एयर बबल्स आ जाएं और जितनी भी इसमें बर्फ़ जमी थी वो सारी निकल जाए। तो ये देखिए ये जो मिक्सचर है वो काफ़ी स्मूथ हो गया है। अब जो हमारी ice cream जमेगी वो बहुत ज़्यादा क्रीमी जमेगी। तो इस तरह से मैं हल्का सा इसे टैप कर दूंगी और इसे मैं इस तरह से क्लिंग फिल्म से कवर कर दूंगी। अगर आपके पास क्लिंग फिल्म नहीं है तो आप इसे बटर पेपर से भी कवर कर सकते हैं या फिर आपके पास जो दूध की थैली होती है उससे भी कवर कर सकते हैं। हमें इसलिए कवर करना है इसे ताकि इसके अंदर बिल्कुल भी हवा ना जाए। जब हवा जाती है तभी इसके अंदर बर्फ़ जमती है, तो हम नहीं चाहते इसके अंदर बिल्कुल भी बर्फ़ जमे। तो इस तरह से आप कोई भी पॉलीथीन ले लीजिए, उससे इसे कवर कर दीजिए अच्छे से ताकि इसके अंदर बिल्कुल भी एयर ना जाए, हवा ना जाए। और इसे मैं ice cream से टच कर दूंगी बिल्कुल भी, ताकि इसमें हवा बिल्कुल भी ना जाए। तो इस तरह से टच कर देंगे हम। ये देखिए इस तरह से मैंने इसे टच कर दिया है और इसे मैं अच्छे से कवर कर दूंगी ताकि कहीं से भी इसके अंदर हवा ना जाए। ये देखिए इस तरह से। और इसे हमें पूरी रात के लिए फ्रीज़र में रखना है, अब बीच में नहीं निकालना है। इसे मैं बंद कर देती हूँ और पूरी रात के लिए मैं इसे फ्रीज़र में रख देती हूँ। मॉर्निंग में इसे निकालेंगे, दिन में रख रहे हैं तो कम से कम आठ घंटे के लिए ज़रूर रखिएगा। अब मैंने ये ice cream निकाल ली है, काफ़ी अच्छे से सेट हो चुकी है। अब मैं इसे आपको निकाल के दिखाती हूँ कैसी जमी है। अब ये जो डिस्पोजेबल गिलास हैं इनमें से ice cream निकालना बहुत ही ईजी होता है। हम क्या करेंगे, सीधा कैंची से इसे कट कर देंगे या चाकू से, और इसे इस तरह से तोड़ के निकाल देंगे। और ये देखिए कितनी अच्छी डिज़ाइन वाली हमारी ice cream तैयार हो गई है। ये देखिए हमारी mango ice cream घर पे तैयार हो गई है, बहुत ही टेस्टी। तो इस तरह से आप इन डिस्पोजेबल ग्लास में भी घर में ice cream जमा सकते हैं, बहुत ही इजी तरीका है। तो बाकी की भी मैं निकाल लेती हूँ इसी तरह से। तो यहाँ पे मैंने तीनों अपनी ice cream निकाल ली। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी mango ice cream तैयार हुई है। हल्का सा मैं इसे पिस्ता से गार्निश कर दूंगी ताकि देखने में सुंदर लगे। तो ये देखिए हमारे घर पे कम चीज़ों से बनी हुई एकदम क्रीमी मैंगो आइसक्रीम बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब मैं आपको बॉक्स वाली दिखाती हूँ। बॉक्स वाली भी खोल लेते हैं। आपको इसे थोड़ी देर बाहर रखना पड़ेगा ताकि ice cream जो है वो थोड़ी सी मेल्ट हो जाए, क्योंकि काफ़ी टाइट हो जाती है जब ये जमती है। तो इसे हमने थोड़ी देर पहले निकालना पड़ेगा। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये जम चुकी है। अब मैं इसे आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी ice cream जमी है। ये देखिए एकदम बढ़िया mango ice cream तैयार हुई है। सिर्फ तीन चीज़ों से आप इसे तैयार कर सकते हैं, ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही टेस्टी ये mango ice cream तैयार होती है। तो इस बार गर्मी में इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपने नहीं ट्राई किया तो आपने वाकई बहुत कुछ मिस कर दिया।
तो इसलिए इस तरह से बिना क्रीम के, अगर आपके पास क्रीम भी नहीं है तो सिर्फ दूध से आप इसे बना सकते हैं। दूध, चीनी और आम से बना सकते हैं। सिर्फ तीन चीज़ें आपको चाहिए इसे बनाने के लिए। तो बहुत ही इजी तरीका है, आप इसे ट्राई करिएगा। और अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर भी नहीं है तो आप उसकी जगह चावल का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे लिख के बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप आगे कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं और ये वीडियो आपको कैसा लगा, आपने इसे ट्राई किया इस रेसिपी को तो आपकी जो रेसिपी है वो कैसी बनी। तो अब मैं इसे थोड़ा सा गार्निश कर देती हूँ। ये हो गई हमारी बिल्कुल मार्केट जैसी क्रीमी मैंगो आइसक्रीम घर पे तैयार, बहुत ही कम चीज़ों से। तो लग रही है ना एकदम बढ़िया। तो इसे आप बनाइए और मुझे लिख के बताइए कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। तो फिर मिलती हूँ एक नई।